करने की कला तो सारा जीवन बीज़ जाने के बाद भी सायद नहीं आती किसी की तारीफ करने के लिए जिगर चाहिए बुराई तो बिना होनर के किसी की भी की जाजा सकती है हवा में सुने हुई बातों पर विश्वास कर कान की कच्चे लोग अक्सर अच्छे दोस्त खो देते हैं और ऐसे लोग आपकी उन गलतियों पर नराज रहते हैं जो आपने कभी की नहीं होती है जरूरत के मुताबिक जिन्दगी जियो ख्वाइस के मुताबिक नहीं क्योंकि जरूरत तो फकीरों की भी पूरा हो जाती है और ख्वाई से बादसाहों की भी अधोरी रह जाती है बहुत सरल है किसी को पसंद आना, कठिन तो है हमेशा पसंद बने रहना हर किसी की चमता और कमजोरियां अलग-अलग होती हैं इसलिए ना किसी से अपनी दूलना करें और ना किसी के जैसा बनने की कोशिश करें किसी का सरल सभा उसकी कमजोरी नहीं होती बलकि उसके संसकार होते हैं कोई किसी का नहीं होता है यहां, सब कहने की बात है अपना दर्द अपना होता है सहना इसे खुद पड़ता है गोड़ा पर्थम वही आता है जिस पर कोई अनुभवी सवार हो परिवार वही आगे बढ़ता है जहां मुखिया समझदार हो नराजगी भी एक खुबसूर रिष्टा है जिस से होती है वह अब्यक्ति दिल और दिमाग दोनों में रहता है अपने अस्तित्वा हक के लिए जरूर लड़ें भले ही आप कितने भी कमजोर क्यों ना हो उन लोगों के साथ सामने खुष रहो जो तुम्हें पसंद नहीं करते हैं तुम्हारी खुषी उन्हें जीते जी मार देती है कुछ भी नया पाने के लिए उसको मत खो देना जो पहले से तुम्हारा है दोसरों के दोस टूर्णने में वक्त बरबाद ना करें एसा करने से खुद में सुधार होने की कुझाइस खत्म हो जाती है ना किसी का पैसा ना किसी के जान चाहिए जो मुझे समझ सके बस एसा एक इंसान चाहिए तभी तक चैनल सब्सक्राइब कर लीजिया और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिया धन्यवाद